हेलो दोस्तों, नमस्कार, आप सभी का स्वागत करता हूं एग्रीकल्चर नॉलेज स्कूल के अपने इस यूट्यूब चैनल में। आज नया कार्यक्रम सीताराम भाई जी के साथ, जो कि एग्रोनॉमिस्ट है। पहला पिछला वीडियो हमने बना बनाया था वाटर सालोबल पर। आज मिर्ची के पेस्ट के बारे में आपको बताएंगे कि कौन-कौन से पेस्ट लगते हैं और इनका कंट्रोल क्या है, मेजरली कंट्रोल, जो कि हम बड़े कंफ्यूज रहते हैं कि कौन सी दवाई स्प्रे करें कौन सी नहीं करें। चूँकि ये फील्ड में ही अपना एक्सपेरिमेंट लेते हैं तो ये पूरा आपको बताएंगे कौन सी बीमारी और कौन सा पेस्ट और कौन सी केमिकल का यूज़ करना है। तो स्वागत करते हैं हम हमारे सीताराम जी बिरला जी का। स्वागत है सर आपका।
नमस्कार किसान भाइयों, आज मैं आपको मिर्ची पे लगने वाले इंसेक्ट जो पेस्ट होते हैं, जो मिर्ची को तरह तरह के से नुकसान पहुंचाते हैं, उसके बारे में चर्चा करेंगे हम नरेंद्र जी बिरला के साथ में। हाँ सर, बोलिए आप।
सर बताएं पेस्ट कौन कौन से लगते हैं मेजरली, जो से अपन देखते हैं कि मिर्ची में समस्या क्या है कीड़ों की, ज़्यादा सबसे ज़्यादा देखने में आता है, लेकिन आप बताएं आपके अनुभव।
देखो, मिर्ची में सबसे ज़्यादा तो White Fly ज़्यादा परेशान करती किसानों को। White Fly के साथ साथ में Thrips रहे, उसके बाद में अपना माइट्स है, उसके बाद में कैटरपिलर है बहुत सारे। तो ये मिर्ची को अलग अलग स्टेज पे अलग अलग तरीके से क्षति पहुंचाते हैं।
हम्म, हम्म, हम्म।
जैसे कि अपन शुरू स्टार्टिंग जब अपन मिर्ची को रोपते हैं तो मिर्ची एक ठंडे मौसम की फसल है, मतलब इसको ठंडा माहौल बहुत ज़्यादा सूटेबल रहता है।
अच्छा, मतलब ठंडा जो रहता है, ह्यूमिड टाइप।
हाँ हाँ, मतलब ज़्यादा गर्मी भी नहीं होना और ज़्यादा ठंडे भी नहीं होना, मतलब मीडियम जो रहता है, मतलब 20 डिग्री से 30 डिग्री के बीच में, वो तापमान मिर्ची के लिए बहुत अच्छा रहता है और उस पर इंसेक्ट पेस्ट भी उसका कंट्रोल मतलब कम उपयोग होता है।
हम्म, हम्म। अगर अधिक हो जाए, अगर इससे अधिक टेम्परेचर हो जाए, यदि 30-40 तक, जैसे इस पार था देखने में मिला था अपने को,
इससे अधिक टेम्परेचर तो इसमें White Fly का प्रकोप बहुत ज़्यादा रहता है, बहुत ज़्यादा, मतलब वो कंट्रोल करना बहुत मुश्किल हो जाता है उसको।
White Fly बढ़ जाती है, White Fly ऐसे बस बढ़ती है अचानक है, क्या कारण है इसका जो बहुत ही ज़्यादा तीव्र गति से बढ़ती है इस पे?
टेम्परेचर, क्योंकि इसका टेम्परेचर जैसे 25 से 35 बीस पैंतीस डिग्री सेंटीग्रेड में अधिकतर जो कीड़े मकोड़े जो पेस्ट रहते हैं उनकी जनरेशन बहुत तेज़ी से बढ़ती है।
हम्म।
मतलब अंडे से जो प्यूपा, प्यूपा से लार्वा, ये बहुत स्पीड में बनता है, मतलब वो।
अच्छा अच्छा।
हाँ, तो
तो दूसरा है Thrips के बारे में कुछ बताएं, Thrips का क्या है? Thrips, क्योंकि Thrips आपको पता है कि ऊपरी यहाँ पर जो मैं ये वाला है मेरिस्टेम जो ग्रो करता है, इस पे बहुत Thrips अटैक होता है।
हम्म, हम्म, हम्म। Thrips अधिकतर पत्ती की निचली सतह पर रहता है, मतलब रहने का काम ऊपरी सतह पर करता है वो, पर मतलब जब वो नुकसान पहुंचाता है पौधे को तो पत्ती की नीचे की सतह पर उसे खुरचता है, रस चूसता नहीं है वो, पहले पहले उसे खुरचता है, जिसके कारण पत्ती जो रहती है वो नाव के आकार की हो जाती है और किसान भाई उसको वायरस समझ बैठते हैं।
हाँ हाँ, पर अच्छा अच्छा। अच्छा। अच्छा, मतलब ये है कि वो अगर वो नाव हो जाती है तो वायरस नहीं होता है,
नहीं, वो अपन उसको देखने के बाद जैसे यदि नाव बनती है और पत्ता जो रहता है, पत्ती वो मोटी होने लगती है, पीलापन आता है, तो ही वायरस समझो उसे।
मतलब नाव अगर बन रही है तो उसको वायरस ना समझे।
नहीं,
अच्छा ये बताइए इनके कंट्रोल्स के बारे में आप बताइए डिटेल्स जितनी भी आप तो वैसे दुकान चलाते ही हैं, आपकी तो खुद की दुकान है, तो ऐसे कौन कौन से केमिकल्स हैं जिनको आप यूज़ करते हैं और आपको आपकी इस फील्ड में रिजल्ट मिले हैं सौ प्रतिशत, चाहे वो बायो हो या चाहे केमिकली हो?
देखो White Fly की हम पहले तो बात करेंगे कि White Fly मिर्ची को बहुत ही ज़्यादा परेशान करने वाली चीज़ है है ना।
हम्म हम्म।
तो उसके लिए हम शुरू स्टार्टिंग में मतलब महीने एक मतलब जो अपनी मिर्ची की प्लांटेशन जब हम करते हैं तो उसके एक महीने के अंदर अंदर एक एफएमसी कंपनी का बेनिबिया है, जिसमें हाँ जिसमें साइनाक्लो साइनेट्रानिलिप्रोल है दस दशमलव छब्बीस परसेंट।
हम्म। अच्छा बेनीविया। हम्म हम्म। हम्म हम्म।
जिसको डालने से क्या होता है कि जो मिर्ची पे Thrips, White Fly, कैटरपिलर और जितने भी Sucking Pest रहते हैं उनको ये पूरी तरीके से पंद्रह से बीस दिन तक कवर करता है। उसके बाद में हम देखें कि जे
ये फिप्रोनिल और ये क्या काम करते हैं, इमिडाक्लोप्रिड्स?
वो जैसे मिर्ची पे Thrips का अटैक अपन को दिखना चालू हो तो उसमें अपन पाँच परसेंट फिप्रोनिल जैसे रिजेंट आती है बायर की, घड़ा का महावीर आते हैं, हल्की फुल्की यदि Thrips हो तो उसका उपयोग कर सकते हैं।
हम्म हम्म। हम्म। हम्म हम्म।
और यदि अपन को लगे कि बहुत ज़्यादा मात्रा में Thrips मिर्ची पे आ गया है तो उसके लिए हम बायर कंपनी का जंप जिसमें अस्सी परसेंट फिप्रोनिल होता है, उसके बाद में अपने लिसेंटा है बायर की, उसके बाद में घरड़ा का पोलिस है उसमें चालीस परसेंट फिप्रोनिल और चालीस परसेंट मिडा है, उसको Thrips को अच्छी तरीके से कंट्रोल करती है।
हम्म हम्म। हम्म।
उसके बाद में इससे हाई टेक्निकल यदि हम डालेंगे तो उसमें स्पिनोसेड जिसे ट्रेस है, स्पिनोसेड जिसे अपन ट्रेसर बोलते हैं, तो उस स्पिनोसेड साढ़े सात एम एल प्रति पंप, और उससे भी अच्छा यदि अपन डालें तो डेलीगेट है जिसमें स्पिनोटोरम है ग्यारह दशमलव सात परसेंट, वो भी अच्छे तरीके से Thrips को भी कवर करता है और कैटरपिलर को भी कवर करता है।
हम्म हम्म। स्पाइनोसेट ट्रेसर बोल। अच्छा सर ये ट्रेसर तो वैसे इल्ली के लिए स्पेशल है ना?
नहीं, Thrips को भी अच्छे तरीके से कवर करता है, Thrips और इल्ली दोनों को कवर करता है।
दोनों। आ, अच्छा मार्केट में अभी एक और अपने को एसिडामिप्रिड प्लस डाइफेंथोरान मिलता है, तो इसका क्या, ये भी क्या Thrips और White Fly और इन पे चलता है?
हाँ हाँ। नहीं, Thrips को कंट्रोल नहीं करेगा, अधिकतर करेगा White Fly और तो हल्की फुल्की मकड़ी होगी तो उसे अच्छे तरीके से कवर करता है।
हम्म हम्म। अच्छा अगर हम Thrips और White Fly को अगर रामबाण कोई हो केमिकल, ऐसे केमिकल तो बहुत सारे टेक्निकल मार्केट में मिलते हैं, लेकिन एक ऐसा केमिकल जो डालें तो किसान को फ़ायदा और उसका खर्चा भी बच जाए, कोई एक ऐसा आपके अनुभव में आया हो?
उसके साथ में अपन डाइफेंथ्रोन जो पेगासस आता है सिंजेंटा कंपनी का, वो और लिसेंटा चालीस चालीस, ये दोनों को स्प्रे करेंगे तो हमें White Fly और Thrips पे बहुत ही बढ़िया रिजल्ट मिलेगा।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। अच्छा इस पत्ती में बता सकते हैं Thrips कहाँ लगता है?
Thrips अधिकतर मैं बोल रहा हूँ कि वो दिखने में तो ऊपर की साइड दिखेगा वो, पर जब पत्ते को नुकसान पहुँचता पहुँचाता है पौधे को तो नीचे की तरह से खुरचना चालू करता है वो, पहले खुरचता है फिर चूसता है, इसलिए पत्ती नाव के आकार की हो जाती है।
हम्म। अच्छा। हम्म हम्म। अच्छा माइट पे, माइट के बारे में कुछ कहें आप, मकड़ी भी बहुत ज़्यादा इफेक्ट करती है माइट के बारे में?
मक हाँ, मकड़ी में अधिकतर पत्ते नीचे की तरफ मुड़ते हैं। जैसे ये पत्ता अपन ने ले लिया है, मिर्ची अपने पास में ही है, ये मिर्ची है ना, ये मिर्ची का जो पत्ता है ये नीचे की तरफ राउंड में जाएगा, ऐसे नीचे की तरफ ऐसे ऐसे घूमेगा नीचे इस प्रकार से
अच्छा ऐसे होंगे। हम्म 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 हम्म। मतलब इस प्रकार से जैसे अगर नाव ऊपर हो रही है तो Thrips है और नीचे अगर हो रही है तो वो मकड़ी, उल्टा।
मकड़ी। हाँ हाँ, तो इसके लिए बेस्ट
बेस्ट क्या है? Thrips आती कैसे फिर फ़ील्ड में कि भाई Thrips टेम्परेचर बढ़ रहा है, घट रहा है?
टेम्परेचर बढ़ेगा तो ही Thrips आएगी।
सॉरी Thrips नहीं, माइट।
माइट माइट टेम्परेचर बढ़ने के साथ ही माइट्स का प्रकोप चालू हो जाता है।
चलो तो माइट के लिए अच्छी दवाई कौन सी जो इनमें इन्हें इन्हीं से हो जाएगा?
माइट के लिए हाँ, डाइफेंथ्यूरान जो पेगासस आता है सिंजेंटा का वो है।
हम्म।
उसके बाद में बायर कंपनी का ओबेरान है।
अच्छा ओबेरान भी
उसके बाद में अपने आईआईएल कंपनी का हरकुलस है। उस हाँ उसके बाद में मिटिगेट और बस ये चार जो ओमाइट है वो ओमाइट तो अधिकतर वो क्या रेजिस्टेंट पावर बढ़ गए मेरी मकड़ी का तो वो ओमाइट ज़्यादा काम नहीं करती पर बाकी जो चीज़ें मैंने चार बताई है उसके बाद में कुनोची है एक आई कंपनी का जापान से मंगाया हुआ है अभी नया टेक्निकल आया है।
हरकुलस। ओमाइट है। अच्छा कुनुची।
हाँ वो उसका भी बढ़िया रिजल्ट आ रहे हैं। तो इन्हें डालने के बाद में किसान मकड़ी से आसानी से मुक्ति पा सकता है।
हम्म। अच्छा ये बताएँ आप कि कैटरपिलर्स जो होते हैं कैटरपिलर्स भी आते हैं जैसे टोबैको कैटरपिलर है सेमी लूपर्स हैं जो छेद कर देती है अपनी पत्तियों में और जब छेद कर देती है तो नुकसान होता है।
हम्म।
इसके लिए बेस्ट दवाई कोई सी बायो में हो या फिर इस आपके केमिकल्स में?
देखो टाटा कंपनी का फ्लोनिका मिड आता है जिसमें टाकुमी के नाम से आता है।
हम्म।
वो भी अपन दस ग्राम प्रति पंप डाल सकते हैं। इमामेक्टिन बेंजोइड है जिसे अपन सिंजेंटा का प्रोक्लेम बोलते हैं। उसके बाद में जेबी कंपनी मतलब माने तो अपन वन साठ भी नाम से आती है सौ एम एल पचास एम एल की पैकिंग में जो पाँच एम एल डलती है।
हम्म।
उसके बाद में कोराजन है पाँच एम एल प्रति पंप वो भी डलती है। तो इनके इल्ली पे तो बहुत ही बढ़िया रिजल्ट मिलते हैं। जैसी भी इल्ली हो कोई सी भी इल्ली हो तंबाकू कैटरपिलर हो सेमी लूपर हो या और भी दूसरी जो भी क्षति पहुंचाती है मिर्ची को सभी प्रकार की इल्लियों को कवर करता है।
हम्म। हम्म।
उसके बाद में अपना जो स्पिनोसेड मैंने बताया था स्पिनोसेड है और स्पिनोटोरम मतलब अपना ट्रेसर और डेलीगेट ये
हम्म। इमामेक्टिन बेंजोएट कुछ करता है क्या?
इमामेक्टिन बेंजोइट करता है शुरू में जैसे स्टार्टिंग में हल्के फुल्की इल्ली होता है वो आराम से आसानी से कवर भी कर देता है और सस्ता भी पड़ता है किसान को।
अच्छा ये बताएँ कि अगर इसमें स्प्रे हम जब करते हैं तो कितने दिन में स्प्रे करना चाहिए और अच्छे रिजल्ट अगर लेने हैं तो स्प्रे कितने कितने दिन पे करना चाहिए?
हम्म।
कुछ लोग बोलते हैं पाँच दिन पे, कुछ लोग तीन दिन पे, कुछ दिन सात दिन पे, तो बेस्ट क्या है और कौन सी दवाई करें जिससे अपने को जल्दी स्प्रे ना करना पड़े?
अच्छे रिजल्ट ले देखो ये तो टेम्परेचर के ऊपर डिपेंड करता है। यदि तुम्हारे क्षेत्र में गर्मी ज़्यादा है तो तुमको प्रति पा, पाँच दिन में एक बार स्प्रे करना पड़ेगा।
हम्म।
भले ही कुछ हल्की दवाई का स्प्रे करो ऐसा ज़रूरी नहीं है कि अपन White Fly के लिए अपन ने पेगासस डाल दिया है पुलिस डाल दिया तो उसके बाद में वापस भी इसी का स्प्रे करें क्योंकि ये बहुत कॉस्टली पड़ता है।
अच्छा।
किसान इसे हर बार यूज़ नहीं कर सकता कि हर पाँचवें दिन इसे यूज़ करे। इसलिए मैं किसानों से एक ही बात बोलूँगा कि मच्छरों मतलब जो कि इंसेक्ट हैं उसके लिए अपन कराटे भी मतलब प्योर कराटे डाल दो।
केराटे में क्या है? लेमड़ा साइक्लोथ्रिन।
लेमड़ा सेलोथ्रिन है उसके बाद में साइपरमेथ्रिन आता है पाँच परसेंट में चालीस परसेंट में वो डाल दो। उसके बाद में अपना हरकुलस है एक पाउच वो डाल दो। मतलब ऐसा पाँच दिन में हर तरीके से पलटा पलटा के उसको मतलब चेंज करके तुम स्प्रे कर सकते हो। यदि ज़्यादा प्रकोप है White Fly का तो।
हम्म।
और यदि अपना माहौल ठंडा है मतलब क्षेत्र में ठंडाई का अनुभव कर रहे हो कि नहीं यार गर्मी ज़्यादा नहीं है तो तुम आठ से दस दिन में भी स्प्रे कर सकते हो उसका।
हम्म।
और कोई जानकारी अब आपकी ओर से देना चाहे अगर मिर्ची के प्रति?
मिर्ची के कीड़े में मैं मिर्ची के प्रति यही बोलूँगा कि किसान भाइयों से अनुरोध है कि समय पर सही दवाई का स्प्रे करें, अच्छी दवाई का स्प्रे करें, मतलब लोकल कंपनियों के पीछे न लगें और कंपनी का ही प्रोडक्ट का यूज़ करें।
कीड़े में ही।
और एक बात मैं और बोलूँ कि अपन जैसे कि बार बार इंसेक्टिसाइड का प्रयोग करते हैं तो बार बार इंसेक्टिसाइड का प्रयोग करने से भी मिर्ची में क्या होता है, जो अपने इंसेक्ट पेस्ट रहते हैं उसमें रेजिस्टेंट पावर आ जाता है।
हम्म।
इसलिए बीच बीच में अच्छी सी बायो कोई सा भी हो, जैसे नीम का ऑयल है, करंज ऑयल है और लहसुन का अदरक का जो पेस्ट बना के तुम घर पर भी उसे मतलब बना सकते हैं, तो उसके लिक्विड का प्रयोग करें।
हम्म। नीम तेल है। हम्म। बना सकते हैं। हम्म।
इस प्रकार से मतलब बार बार केमिकल का उपयोग नहीं करना चाहिए।
जिससे अपना खर्चा बढ़ जाता है तो उसको कम रखेंगे।
हाँ हाँ। उसके बाद में यदि हम किसान भाई हमारे यहाँ पे छाछ तो आसानी से उपलब्ध हो जाता है, छाछ में हल्दी मिलाकर और उसमें कुछ तांबे की जो चीज़ है उसको पटक के तीन दिन तक उसे रहने दें और तीन दिन बाद उसे पाँच सौ एम एल प्रति पंप के हिसाब से स्प्रे भी कर सकते हैं।
हाँ हाँ। इससे भी कर सकते हैं। तो बहुत धन्यवाद सीताराम जी बिरला जी, आपने Thrips के बारे में और जितने भी चिली में होते हैं बीमारियाँ उनके बारे में बताया। तो ज़रूरी अगला वीडियो इनके साथ हम बनाएंगे और जो वीडियो होगा वो बीमारियों से संबंधित होगा मिर्ची में, और मिर्ची में A_to_Z इनसे हम और जानकारी लेते रहेंगे। तो ज़रूरी अगर वीडियो पसंद आ रहा है हमारे तो ज़रूर हमें लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। आप भी बोल दीजिए सब्सक्राइब करने के लिए हमारे।
सब्सक्राइब अवश्य करें भैया, यदि हमारा वीडियो पसंद आए सब्सक्राइब करें ताकि हमें हम आपके लिए अच्छे से अच्छे वीडियो बना सकें और अच्छे से अच्छी जानकारी दे सकें।
बोलो जय हिंद, जय भारत, जय किसान, जय जवान।
जय हिंद, जय भारत, जय किसान, जय जवान।